नमस्कार दोस्तों, मूछे हो तो नत्थूलाल जैसी, वरना ना हो। किस फिल्म का यह डायलॉग है याद है आपको? अमिताभ बच्चन की फिल्म शराबी का यह डायलॉग है। लेकिन आज इस डायलॉग का मैं जिक्र क्यों कर रहा हूं? वजह है, बेहद खास वजह है। इस डायलॉग में मूछ की जगह कॉन्फिडेंस शब्द फिट कर दीजिए और नत्थूलाल की जगह Amit Shah का नाम फिट कर दीजिए। फिर देखिए अब क्या जुमला बनता है। कॉन्फिडेंस हो तो Amit Shah जैसा, वरना ना हो। वैसे ये जुमला फिट तो Modi पर भी बैठता है, लेकिन वीडियो की शुरुआत पहले मैं Amit Shah से करूंगा, फिर Modi के ओवर कॉन्फिडेंस और जुमलों पर भी बात करेंगे। गौर से सुनिए। bjp के पूर्व अध्यक्ष, देश के सत्ता में Modi के बाद सबसे ताकतवर नेता और केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah जब कोई चुनावी दावे करते हैं तो इतने कॉन्फिडेंस के साथ करते हैं कि किसी को भी लग सकता है Amit Shah कह रहे हैं तो बात में वजन तो है। चुनाव के बाद चाहे Amit Shah के उस दावे का फलूदा बन जाए या उसमें पलीता लग जाए, दोबारा कोई उनसे पूछने तो जा नहीं सकता, जाता भी नहीं है। न किसी में उनसे पूछने की हिम्मत है कि सर जी, आपने चुनाव के दौरान हवा में इतना बड़ा जो गुब्बारा छोड़ा था ऊपर आसमान की तरफ, क्या हुआ उसका? आपके उस हवाई गुब्बारे में जनता ने जो इतने छेद कर दिए कि पता नहीं किस खेत में वो गुब्बारा जा गिरा, बताइए तो कुछ सर जी। लेकिन ये तो कोई पूछेगा नहीं, ना Amit Shah से कोई पूछने जा सकता है, ना किसी को पूछने की वो इजाजत देंगे। कल से Amit Shah का एक वीडियो वायरल हो रहा है, स्क्रीन पर आप देख रहे हैं। कर्नाटक चुनाव से पहले वहां के कन्नड़ चैनल को दिए इंटरव्यू में Amit Shah ने जो दावे किए थे, उन दावों को सुनकर आप भी कह उठेंगे, कॉन्फिडेंस हो तो Amit Shah जैसा, वरना ना हो, बिल्कुल ना हो। Amit Shah के परम आनंद वाले इस दावे को सुनाने से पहले आपको बता दूं कि मेरे इस वीडियो को आखिर तक गौर से जरूर देखिएगा। आज आपको Amit Shah के कई दावों की पोल पट्टी खुलती दिखेगी। आठ नौ सालों में कई राज्यों के चुनाव में bjp की हार के पहले Amit Shah के हवाई किले की बुनियाद हिलती दिखेगी। 2015 के बिहार चुनाव के वक्त चुनाव से पहले, चुनाव के दौरान मेरे सवालों से बौखलाए Amit Shah दिखे,
कई राज्यों में आपने जीत की बात की और जाहिर है महाराष्ट्र, हरियाणा और बाकी राज्यों में जो चुनाव हुए वहां भी, लेकिन दिल्ली में स्ट्रेटजी क्या हुई कि bjp 70 सीटों में तीन सीटों पर bjp की जीत हुई, बाकी सीटों पर हार हुई।
ऐसे आगे दिखेंगे।
अब सवाल उठता है उस हार से सबक लेकर Amit Shah क्या अपनी रणनीति में कोई बदलाव कर रहे हैं बिहार में, क्योंकि एक हार पीछे है और सामने चुनाव।
चुनाव के पहले बड़ी-बड़ी बातें और हार के बाद गुम हुए Amit Shah की खबर दिखेगी इसी वीडियो में आगे, और आपको पता चलेगा कि जब bjp जीतती है तो कैसे चैनलों पर जश्न मनाया जाता है, Modi की महिमा का नॉन स्टॉप बखान होता है, और जब bjp हारती है तो कोई सवाल नहीं पूछने जाता है कि प्रभु आप इतनी बुरी तरह से क्यों हारे।
देखिए अंजुम जी, पहले मैं आपको ये बता दूं कि कोई भी दो राज्यों की चुनावी रणनीति एक नहीं हो सकती।
हवाई दावा करने वाले बड़े-बड़े bjp नेता हार के बाद तब शुतुरमुर्ग की तरह रेत में मुंह छिपा लेते हैं, कोई उनके मुंह पर माइक नहीं लगाता है। नौ सालों में Modi की महिमा को पलीता लगाकर जनता ने कई राज्यों में bjp को सबक सिखाया है, लेकिन उस पर कोई सवाल नहीं होता। जीतने पर मैजिक के जलवे जरूर बताए जाते हैं, Modi के मैजिक, Modi का मास्टर स्ट्रोक। तो आज उन राज्यों के साथ-साथ Modi Amit Shah के दावों की पड़ताल भी करेंगे। तो पहले जरा Amit Shah के साथ पब्लिक टीवी के इंटरव्यू के इस हिस्से को गौर से सुनिए, बार-बार करो, गौर से सुनिए।
So you think that miracle of Bharatiya Janata Party becoming on its own, the government will happen this time?
आप मेरी बात लिख कर रखिए, half या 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 half way mark plus fifteen seat minimum,
Hello, 13th I am going to phone you. Huh. Sir, once again, sir.
half way mark plus fifteen seat minimum,
That is 113 plus 15, sir. Correct, sir.
Minimum साथ में मिनिमम
This is the figure. But that's minimum.
<laughs> या Maximum अभी थोड़ा ज्यादा घूमेंगे तो अंदाजा
What is maximum, sir?
क्या बात है, क्या दावा है,
आएगा।
Sir, all right.
क्या कॉन्फिडेंस है भाई साहब का। कर्नाटक चुनाव में bjp की जीत की भविष्यवाणी करते हुए Amit Shah जी कह रहे थे half way mark plus fifteen seat minimum, half way mark plus fifteen seat minimum. Amit Shah के दावे पर पब्लिक टीवी के एडिटर इन चीफ रंगनाथ थोड़ा चकराते हैं, लेकिन मासूमियत से कहते हैं once again sir. Amit Shah फिर कहते हैं half way mark plus fifteen seat, फिर कहते हैं मिनिमम। मिनिमम पर बहुत जोर होता है। एंकर हिसाब लगाता है बहुत चकसा और कहता है इसका मतलब यह हुआ कि one thirteen plus fifteen seat sir. Amit Shah फिर जोड़ते हैं मिनिमम, फिर दोबारा कहते हैं minimum. Anchor H R Ranganath फिर भोलेपन से पूछते हैं what
या
What is maximum, sir?
is maximum sir.
Maximum अभी
H R रंग, रंगनाथ ये भी कहते हैं कि मैं आपको तेरह तारीख को फोन करूंगा। तेरह को नतीजे आए थे, पता नहीं कर्नाटक चुनाव के नतीजों के बाद तेरह मई को इंटरव्यू करने वाले एच आर रंगनाथ की Amit Shah से बात हुई या नहीं, लेकिन Amit Shah के दावे की मिट्टी पलीद होते हम सब ने देख लिया है। Amit Shah ने इस इंटरव्यू के दौरान यह भी कहा एचआर रंगनाथ से जो इंटरव्यू कर रहे थे कि मैं तेरह मई यानी नतीजों के दिन आपको फोन करूंगा, वो भी सुनिए।
रंगनाथ जी, मैं तेरह तारीख को आपको फोन करूंगा।
नहीं।
हम पूर्ण बहुमत के साथ यहाँ सरकार बनाने जा रहे हैं।
नहीं सर।
रंगनाथ जी, मैं तेरह तारीख को आपको फोन करूंगा।
नहीं।
हम पूर्ण बहुमत के साथ यहाँ सरकार बनाने जा रहे हैं।
नहीं सर।
रंगनाथ जी, मैं तेरह तारीख को आपको फोन करूंगा।
नहीं।
क्या कॉन्फिडेंस, तालियां। इस इंटरव्यू के दौरान पब्लिक टीवी के एडिटर रंगनाथ भी ठहाके लगाते हैं इस सवाल के जवाब में। शाह ऐसे ही दावे करते रहते हैं। कांग्रेस को धूल चटाने और bjp की सत्ता में वापसी की वजह विजेता भाव से ऐसे बताते हैं, बस इलेक्शन रिजल्ट आ ही चुका है, पर्ची उनके पास सारी आ चुकी है। कई बार कहते हैं पूर्ण बहुमत, पूर्ण बहुमत, पूर्ण बहुमत। और कर्नाटक में हुआ क्या? कहां है अब Amit Shah? पता नहीं Amit Shah ने पब्लिक टीवी के एडिटर एंकर रंगनाथ को फोन करके हार की वजह बताई या नहीं, लेकिन हम तो जानना चाहते हैं, हम जैसे बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं कि एक बार आए तो सही, कैमरों के सामने बताएं तो सही सबके सामने। और जब जीतते हैं तो गाजे बाजे के साथ, सैकड़ों किलो फूल मालाओं के साथ bjp मुख्यालय के स्टेज पर Modi जी के साथ जब अवतरित हो जाते हैं तो अब क्यों नहीं आ रहे हैं? तब तो चैनलों पर घंटे घंटों छाए रहते हैं, हार गए तो गायब, ना कोई पूछ रहा है, ना कोई बता रहा है, ना कोई माइक लगा रहा है कि प्रभु आपके दावों का हुआ क्या। लेकिन मैं ये भी कहूंगा कि कोई भी नेता अपनी पार्टी के लिए चुनाव के पहले यही कहेगा, इसमें कोई गलत नहीं। अपनी पार्टी की हार की बात कोई नहीं करता है। लेकिन मुद्दा यह है कि बड़ी-बड़ी बातें करने वाले bjp नेता जब चुनाव में औंधे मुंह गिरते हैं, Amit Shah और Modi की शिकस्त होती है, तो मीडिया उनसे सवाल नहीं पूछता है। Modi और शाह के शिकस्त पर उनसे कोई नहीं जाकर पूछता है, स्क्रीन पर उनकी तस्वीरें लगाकर कोई नहीं पूछता है। जीत पर जरूर माहौल ऐसा बना दिया जाता है कि Modi के चेहरे के दम पर चुनाव लड़ने वाली bjp को हराना कितना नामुमकिन है, Modi के मैजिक का मुकाबला करना कितना नामुमकिन है। यूट्यूब पर Amit Shah का यह इंटरव्यू करीब बयालीस मिनट का है, मैंने पूरा इंटरव्यू आज देखा, बहुत अच्छा इंटरव्यू है। मई में हुआ है, मई दो मई को अपलोड हुआ है, चाहे तो आप भी देख सकते हैं। लंबी लंबी बातों के पतंग Amit Shah ने खूब उड़ाए हैं, ओवर कॉन्फिडेंस। लेकिन कर्नाटक में हुआ क्या? bjp बहुमत से मिनिमम पंद्रह सीट आगे तो छोड़िए, उस हिसाब से एक सौ अट्ठाईस होना चाहिए था जो Amit Shah कह रहे थे। Amit Shah के दावे से लगभग आधी सीट यानी छियासठ सीट पर bjp अटक गई, बहुमत से काफी दूर, काफी नीचे।
कर्नाटक में bjp से दोगुनी सीट कांग्रेस ने हासिल की। हर इलाके में bjp को शिकस्त मिली। लिंगायत बहुल बहुल इलाकों में bjp के वर्चस्व को कांग्रेस ने तोड़ा ही। मुंबई कर्नाटक में 50 में से 33 सीटें कांग्रेस ने जीत ली, bjp 16 पर रह गई। 2018 के मुकाबले चौदह सीटें हार गई मुंबई कर्नाटक। वैसे ओल्ड मैसूर इलाके की बात करें तो bjp को 11 सीटें कम मिली पिछली बार की तुलना में, कांग्रेस की 23 सीटें बढ़ गई। bjp सरकार के 15 मंत्री हार गए, सीटी रवि जैसे हिंदुत्व के पोस्टर बॉय हार गए। हिजाब और मुस्लिम आरक्षण जैसे मुद्दों के दम पर जिस कोस्टल कर्नाटक में bjp बहुत उछल रही थी, वहां भी उसे नुकसान हुआ। ग्रामीण इलाकों में उसे जबरदस्त नुकसान हुआ और कांग्रेस को जबरदस्त कामयाबी मिली। तभी तो 136 सीटें कांग्रेस ने हासिल की। कुल मिलाकर Amit Shah और Modi के सारे दाव, सारे तिकड़म कर्नाटक में पूरी तरह से फेल हो गए।
बजरंग बली की, बजरंग बली की, बजरंग बली की।
बजरंग दल को बजरंग बली से जोड़कर वोट मांगने का जो तिकड़म था वो भी ध्वस्त हुआ। सारे हथकंडे फुस हो गए। Amit Shah दिख नहीं रहे इस इंटरव्यू के बाद से। किसी चैनल पर आपने अगर देखा हो कि Modi और Amit Shah का फोटो लगाकर कोई पूछ रहा है कि bjp का यह हाल क्यों हुआ, तो हमें भी बताइएगा। लेकिन आप बताइए कि इस इंटरव्यू के बाद क्या Amit Shah से पूछा नहीं जाना चाहिए? क्या इंटरव्यू प्ले नहीं होना चाहिए? क्या Amit Shah जी आपने फोन करके बताया उनको जो पब्लिक टीवी के एडिटर हैं, या देश को बताया, या जिस ओवर कॉन्फिडेंस से ऐसी बातें कर रहे थे? उस इंटरव्यू में बहुत बार बहुत कुछ कहा गया, बहुत दिलचस्प है, जरूर देखिएगा। बल्कि मैं जो ये एंकर है कन्नड़ के, मैंने पहली बार देखा, इनकी तो तारीफ करूंगा, बहुत साफगोई से बहुत कुछ पूछा है इन्होंने। लेकिन Amit Shah गायब, Modi जी गायब। वरना 13 मई को bjp के मुख्यालय पर आप इन सबको देखते, जेपी नड्डा भी उसी फूल माले में समाने की कोशिश करते। पहले भी बोल चुका हूं, 100-200 किलो का फूल माला, 5-6 ट्रक गेंदा और गुलाब, अब गायब है। यह कोई पहली बार नहीं हुआ है। एक ऑरा, एक भौकाल क्रिएट किया गया है कि bjp को हराना नामुमकिन है, मुश्किल है। लेकिन bjp 2014 के बाद से कहां-कहां हारी है, कैसे राज्यों में शिकस्त मिली है। जिस bjp का चरम 2018-19 में दिखा 21 राज्यों पर कब्जा, तब प्रधानमंत्री Modi कहा करते थे हम कांग्रेस मुक्त भारत बनाएंगे, लेकिन आज उनमें से 6 राज्य ऐसे हैं जो bjp से बाहर हैं। कर्नाटक एक बड़ी शिकस्त मिली bjp को, लेकिन हारी तो bjp पहले भी है। और पहले भी Amit Shah क्या कहते रहे, एक वाकया मेरे साथ भी हुआ था 2015 के विधानसभा चुनाव के दौरान, वो भी बताता हूं। लेकिन हारी कहां कहां bjp. 2018-19 में देश के 21 राज्यों पर bjp का झंडा लहरा रहा था, लेकिन बीते 3 सालों में ऐसा हुआ कि bjp 15 राज्यों पर है, और बाकी राज्यों में कांग्रेस है, रीजनल पार्टियाँ हैं। वो दौर था जब देश को कांग्रेस मुक्त बनाने के दावे प्रधानमंत्री Modi करते थे। लेकिन हार की बात उस तरह से कहीं होती नहीं है अगर bjp हारती है। लेकिन बीते नौ सालों में देखेंगे तो कहां कहां हार हुई bjp की। दिल्ली दो बार हारी बुरी तरह से Arvind Kejriwal की पार्टी से, और ऐसी हारी कि दिल्ली में 2015 में 70 में तीन सीटें bjp जीती, सड़सठ सीटें Arvind Kejriwal ने जीती। और उसी के बारे में एक सवाल मैंने Amit Shah से पूछ दिया था पटना में 2015 के अक्टूबर नवंबर में, जब वहां विधानसभा चुनाव हो रहे थे, कोई इतने नाराज हुए थे, वो भी आगे दिखाऊंगा, बार बार मैं कह रहा हूं, तब मैं इंडिया टीवी का एडिटर हुआ करता था। लेकिन केजरीवाल की पार्टी से फिर bjp हारी, और तब हारी जब फिर bjp दिल्ली में ध्रुवीकरण की कोशिश कर रही थी, शाहीन बाग के मुद्दे को उभार रही थी और Amit Shah ऐसे भाषण दे रहे थे बाहरी दिल्ली इलाके में कितनी जोर से बटन दबाना कि शाहीन बाग में करंट लगे। और प्रधानमंत्री Modi झारखंड में जाकर रैली में कह रहे थे कि कपड़ों से लोग पहचाने जा रहे हैं। और उन्हीं दिनों जो केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर, उनकी एक सभा हुई थी जिसमें उनका कुख्यात नारा गोली मारो सालों को, और उन्हीं दिनों कपिल मिश्रा से लेकर तमाम ऐसे bjp के लोग दिल्ली में किस तरह से ध्रुवीकरण की कोशिश कर रहे थे, लेकिन दिल्ली की जनता ने मुंहतोड़ जवाब दिया और bjp दूसरी बार भी बुरी तरह हारी केजरीवाल की पार्टी से। तो हार की बात उस तरह से नहीं होती है, जीतने पर पताका फहराता है। हारी तो bjp इस बार अभी हिमाचल में भी है, हारी तो इससे पहले bjp राजस्थान में थी जब अशोक गहलोत की सरकार बनी, हारी तो bjp एमपी में भी थी जब bjp ने जोड़ तोड़ करके किसी ढंग से ज्योतिरादित्य सिंधिया को लेकर और उसके बाद बेंगलुरु में 20 विधायकों को ले जाकर और पता नहीं कितने खर्च करके क्या डील करके उसके बाद वहां स्थितियां बदल गई और उसके बाद उपचुनाव हुए, इस्तीफे हुए, तमाम ड्रामा, और उसके बाद एक तरह से चुनी हुई सरकार को ये या जो सरकार सत्ता में थी कांग्रेस की उसको अपदस्थ करके शिवराज सिंह चौहान ने कैसे सरकार बनाई तो एमपी में भी हुआ। हारी तो bjp छत्तीसगढ़ में भी, और भी राज्यों में bjp हारी, महाराष्ट्र में भी हारी। महाराष्ट्र में भी किस तरह से bjp ने सरकार बनाया आपने देखा, हालांकि गठबंधन के तहत चुनाव हुआ था, लेकिन उसके बाद की कहानी आपने देखी कि कैसे एकनाथ शिंदे ने bjp के एक तरह से प्लान के तहत कैसे शिवसेना से बगावत की और क्या कहानी वो भी देखा। उस पर सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा उस विस्तार में नहीं जा रहा हूं। हारी तो bjp कर्नाटक में भी, अभी ताजा हारी तो bjp बंगाल में भी थी। उस बंगाल में जहां bjp को लगता था कि ममता बनर्जी को तो इस बार हरा ही देंगे, जहां प्रधानमंत्री Modi अपनी रैलियों में दीदी ओ दीदी ऐसे नारे बुलंद किया करते थे, जहां प्रधानमंत्री और Amit Shah लगातार दौरे किया करते थे। हारी तो bjp उस बंगाल में ममता बनर्जी से तब थी जब bjp के कई नेता, दर्जनों मंत्री, सांसद सालों से वहां कैंपेन कर रहे थे, कैंप कर रहे थे कि किसी ढंग से ममता बनर्जी को हराना है।
और चैनलों में कई ऐसे exit exit poll, opinion poll भी आ रहे थे, ओपिनियन पोल खास तौर से, लेकिन वहाँ भी हारी। तो हार की लिस्ट भी bjp की लंबी है। गोवा में कैसे सरकार bjp ने बना ली सब जानते हैं, पंजाब में क्या हुआ bjp का सब जानते हैं। तो इस हार का जो प्रधानमंत्री Modi के रहते नौ साल में हुआ है कई राज्यों में, इसकी कहीं चर्चा नहीं होती, जीत की चर्चा होती है। गुजरात में जब डेढ़ सौ से ज्यादा का आंकड़ा पहुँचता है तब चर्चा होती है, कर्नाटक में जब औंधे मुंह गिरते हैं तब चर्चा नहीं होती। लेकिन अब चूँकि Amit Shah की बात हो रही है दावों की, तो एक कहानी, एक किस्सा तब का जब 2015 में विधानसभा के चुनाव हो रहे थे, दावों की बात कर रहा हूं, और कैसे वो चिढ़ते हैं सवालों पर, और लोग इसलिए सवाल नहीं पूछते, डरते हैं उनसे, उसी तरह के सवाल पूछे जाते हैं ताकि वो मन मुताबिक अपनी बात कर सके। तब मैं इंडिया टीवी का एडिटर था और 2015 में नीतीश कुमार और आरजेडी का गठबंधन था, लालू यादव और नीतीश कुमार। नीतीश bjp से अलग हो गए थे Modi के नाम पर। Modi को जब प्रधानमंत्री का दावेदार उम्मीदवार घोषित किया गया था तब, और गठबंधन से चुनाव लड़ रहे थे, bjp की जमीन खिसकी थी। Amit Shah खुद, चूँकि यूपी में कामयाबी मिली थी लोकसभा में 2014 में जबरदस्त, Amit Shah खुद पटना में लगातार कैंप कर रहे थे, कैंपेन नहीं कैंप। खबरें मैं देख रहा था थोड़ा पुराना रेफरेंस याद करने के लिए, पटना के एक पांच सितारा होटल में कमरा नंबर 330 में डेढ़ से दो महीने तक Amit Shah वहीं बैठे थे और Amit Shah के नेतृत्व में जेपी नड्डा, भूपेंद्र यादव, धर्मेंद्र प्रधान जैसे बहुत सारे लोग लगातार पटना में बैठे थे बूथ मैनेजमेंट को लेकर, और एकदम कैसे बिहार को जीता जाए Amit Shah तैयारी कर रहे थे। और उस वक्त खबर मैं देख रहा हूं पुरानी कि साढ़े आठ सौ सभाएँ bjp नेताओं ने की थी, जबकि महागठबंधन की 500 सभाएँ हुई थी। और प्रधानमंत्री Amit Shah से लेकर और बाकी सारे नेता वहां लगातार सभाएँ कर रहे थे। प्रधानमंत्री की सभाएँ मैं देख रहा हूं कि 17 सभाएँ आखिरी तीन दौर में हुई, 26 सभाएँ चुनाव तारीख के ऐलान के बाद हुई। Amit Shah ने पचासी सभाएँ की और वहीं Amit Shah ने कह दिया था बिहार में कि अगर नीतीश और लालू जीतेंगे तो पाकिस्तान में पटाखे चलेंगे। लेकिन बिहार में क्या हुआ पता है। लेकिन उस चुनाव के पहले, बिहार चुनाव के पहले पटना में कॉन्क्लेव था। जैसा कि मैंने कहा, मैं इंडिया टीवी का एडिटर था, Amit Shah स्टेज पर थे, इंडिया टीवी के एंकर सौरभ इंटरव्यू कर रहे थे और मैंने एक सवाल पूछा दिल्ली के चुनाव के नतीजों को लेकर, क्योंकि Amit Shah को तब चाणक्य के तौर पर बहुत आ, क्या कहें, उनको बहुत उठाया जाता था कि Amit Shah चाणक्य हैं, विनिंग मशीन है। और जाहिर है कुछ नतीजे ऐसे आए भी थे, खासतौर से यूपी के। तब जब Amit Shah से मैंने सवाल पूछा था, नाराज हुए थे। एक नमूना छोटा सा एक मिनट का देखिए आप।
Ajit Anjum. Amit Shah ji, एक सवाल मेरा है कि आपने कई राज्यों में आपने जीत की बात की और जाहिर है महाराष्ट्र, हरियाणा और बाकी राज्यों में जो चुनाव हुए वहाँ bjp को जीत मिली, लोकसभा चुनाव के पहले भी, लोकसभा चुनाव के बाद भी। लेकिन दिल्ली में स्ट्रेटजी क्या हुई कि bjp 70 सीटों में तीन सीटों पर bjp की जीत हुई, बाकी सीटों पर हार हुई। अब सवाल उठता है, उस हार से सबक लेकर Amit Shah क्या अपनी रणनीति में कोई बदलाव कर रहे हैं बिहार में, क्योंकि एक हार पीछे है और सामने चुनाव है?
देखिए, अंजुम जी, पहले मैं आपको ये बता दूं कि कोई भी दो राज्यों की चुनावी रणनीति एक नहीं हो सकती। आप ऐसा मानते हैं कि दिल्ली में जो रणनीति है वो यही लगेगी, महाराष्ट्र में है वो यही लगेगी, तो एक बार बैठेगा मैं समझाता, समझा दूंगा चुनाव कैसे होते हैं। स्वाभाविक रूप से आपके लिए नई बात है, मगर मैं आराम से समझाऊंगा। एक राज्य की स्ट्रेटेजी दूसरे राज्य में कभी अप्लाई नहीं होती भैया, उसको बदलना ही पड़ना है, हार हो या जीत हो बदलना ही पड़ता है। सामने कौन लड़ रहा है, राज्य की स्थिति क्या है, एजेंडा क्या है, जनता की अपेक्षा क्या है और हमारे कार्यकर्ताओं की स्ट्रेंथ क्या है, संगठन की स्ट्रेंथ क्या है, ये सब मिलाकर तो रणनीति बनती है।
ये पटना के उसी मौर्या होटल में कॉन्क्लेव था, 2015 का ये कॉन्क्लेव था अक्टूबर में, तब बिहार में चुनाव होने थे। और सुना आपने कि Amit Shah से जब मैंने पूछा, इंटरव्यू यूट्यूब पर मौजूद है, नाराज हुए थे मुझसे, उन्हें लगा कि मैं सवाल किसी एजेंडे के तहत पूछ रहा हूं। खैर, ये इन लोगों की फितरत है कि ये हर उस पत्रकार से नाराज हो, हो जाते हैं जो इनसे ऐसे सवाल पूछता है, या इनके एजेंडे को सूट नहीं करने वाला सवाल पूछता है, या कोई अप्रिय सवाल पूछता है। अप्रिय क्या कहूं, जो वाजिब सवाल पूछता है उससे ऐसे चिढ़ते हैं Amit Shah. और बिहार में हुआ क्या, bjp बावन या तिरपन सीट पर सिमट गई। पूरी ताकत लगाने के बाद bjp उस चुनाव में जीतने के लिए जितने हथकंडे इस्तेमाल कर सकती थी, उसमें प्रधानमंत्री Modi नीतीश कुमार के डीएनए पर भी सवाल उठा रहे थे। और आपको याद होगा प्रधानमंत्री Modi एक सभा में बिहार को पैकेज देने के लिए ऐसे कर रहे थे जैसे किसी मंगल बाजार में खड़े हों और एक बोरा आलू या एक बोरा प्याज बेच रहे हो।
पचास हजार करूं की ज्यादा करो, साठ हजार करूं की ज्यादा करो, सत्तर हजार करूं की ज्यादा करो, पचहत्तर हजार करूं की ज्यादा करो, अस्सी हजार करूं की ज्यादा करो, नब्बे हजार करूं की ज्यादा करो।
साठ हजार करोड़ के सत्तर हजार करोड़, सत्तर हजार करोड़ के अस्सी हजार करोड़, अस्सी हजार करोड़ के नब्बे हजार करोड़, कितना करूं कितना दूं, सामने से Modi Modi के नारे, नब्बे हजार करोड़ के एक लाख करोड़,
मेरे भाइयों बहनों, मैं आज वादा करता हूं,
और अंत में उन्होंने एक लाख बीस हजार करोड़ का ऐलान कर दिया। अब उस पैकेज से क्या हुआ नहीं हुआ उसका भी हिसाब मिलता नहीं है जल्दी, लेकिन ऐलान किया।
दिल्ली सरकार कान बराबर ठीक रख के सुन लीजिए, दिल्ली सरकार सवा लाख करोड़ रुपए का पैकेज देगी।
यह सब कुछ करने के बाद bjp की बुरी तरह से शिकस्त हुई 2015 में। और अब एक बार फिर जब चुनाव होगा 2025 में बिहार में और उसके पहले 24 में लोकसभा में, तो बिहार में bjp को डर इतना सता रहा है कि बागेश्वर धाम के जो पंडित धीरेन्द्र शास्त्री हैं, जिन्हें, जिनके नाटकीय तौर तरीकों और जिनकी भंगिमाओं को लेकर लगातार उनकी आलोचना होती है, वो पटना में पांच दिन से कथा कर रहे हैं और कथा में हिंदू राष्ट्र के नारे बुलंद कर रहे हैं। बिहार से वो कह रहे हैं कि बिहार से ही देश को हिंदू राष्ट्र बनाने की शुरुआत हो जाएगी, बस बिहार के लोग धर्म ध्वजा अपने घरों पर फहरा दें। और bjp के नेता, मंत्री, सांसद उनके दरबार में सब थाल लेकर खड़े हैं, आशीर्वाद लेने के लिए खड़े हैं, क्योंकि उन्हें लग रहा है कि bjp बिहार में एक बार फिर 2024 में किसी ढंग से कम से कम वो सीट कैसे बचा ले जो 17 सीट bjp लोकसभा चुनाव में जीती थी, क्योंकि तब गठबंधन था जेडीयू और bjp में, लेकिन उनचालीस सीटें उस गठबंधन को जीत हासिल हुई थी। bjp को अब उन 17 की चिंता ज्यादा भी सोच रही होगी। सबको अब बागेश्वर धाम के उस बाबा पर भरोसा है, वरना कोई वजह नहीं है कि बाबा राम कथा या हनुमान कथा नहीं कर रहे हैं। वो bjp को के लिए नैरेटिव सेट करने जैसे बयान दे रहे हैं और bjp नेता उनके दरबार में वैसे खड़े हैं, प्रसाद ले रहे हैं। तो उस बिहार में डर उन्हें यह है तेजस्वी और नीतीश के गठबंधन का। और ऐसे ही और आगे चुनाव होने हैं। इसी साल के आखिर में एमपी, छत्तीसगढ़, राजस्थान और तेलंगाना में चुनाव होने हैं। तो bjp को इन सब चुनावों के पहले अभी बहुत कुछ कहना है, बहुत कुछ करना है, लेकिन चूंकि जिक्र तो Amit Shah से मैंने शुरू किया, तो इसलिए जब Amit Shah हारते हैं तो गायब होते हैं। बिहार चुनाव में भी अचानक अभी याद आया, बिहार चुनाव में भी हुआ था, अगर मुझे तारीख याद है, 5 नवंबर शायद आखिरी दौर का चुनाव था और 8 नवंबर शायद, शायद बोल रहा हूं, मेमोरी के आधार पर बोल रहा हूं, नतीजे आए थे बिहार चुनाव के। मुझे याद है अभी उनका एक वीडियो जब वो पार्टी ऑफिस आए थे आखिरी वोटिंग के दिन, और ये बताया गया था कि बहुत जबरदस्त वोटिंग हुई और bjp जीत रही है। किसी ने पूछा क्या नतीजे आएंगे, तो उन्होंने खड़े होकर जाते हुए कहा, फ्रेम मेरे दिमाग में विजुअल जमा हुआ है, जाते हुए उन्होंने कहा 8 को बताऊंगा, लेकिन 8 को जो बताऊंगा इस तरह से कहकर गए कि बस 8 को नतीजे घोषित करूंगा, bjp की सरकार बन रही है। लेकिन 8 को जब नतीजे आए, bjp की जब लुटिया डूब गई पचास बावन तिरपन पे, बावन शायद, तो उसके बाद Amit Shah 8 को तो छोड़िए, मुझे लग रहा अगले 28 दिन या 2 महीने तक मुझे नहीं दिखे थे, अगर मैं ठीक से याद करूं, मीडिया के सामने आए नहीं, पता नहीं किस हाइबरनेशन में चले गए। तो ये इन लोगों का तरीका होता है और मीडिया का होता है कि उनके पास माइक लेकर जाता नहीं है या जहां वो मिलते हैं वैसे सवाल पूछे नहीं जाते। तो इसलिए सवाल उनसे जीत पर पूछे जाते हैं या सवाल जीत पर उनको चमकाया जाता है, हार पर गायब। तो फिलहाल जनता ने, कर्नाटक की जनता ने Amit Shah के इस दावे का फलूदा निकाल दिया है। देखना है इस साल के होने वाले चुनाव में क्या होता है। लोकसभा चुनाव में अभी वक्त है, विधानसभा पहले, और लोकसभा चुनाव के पहले भी जिस ढंग से विपक्षी दलों के बीच एक संजीवनी का संचार हुआ है, एक ताकत का संचार हुआ है, जिस तरह से ममता बनर्जी के बयान आने लगे हैं कांग्रेस को लेकर, कांग्रेस नेताओं में जो एकजुटता दिखने लगी है, या कांग्रेस नेताओं में विपक्ष को साधने और साथ लाने की जो प्रवृत्ति एक तरह से रिफ्लेक्ट हो रही है, विपक्ष के कुछ दल भी ऐसे संकेत दे रहे हैं, उससे 2024 उतनी आसान Modi के लिए उतना आसान नहीं है जितना आसान 4 महीने 6 महीने पहले लग रहा था। हम देखेंगे, जो होगा दिखाएंगे। फिलहाल इस वीडियो को खत्म करते हैं। मकसद था Amit Shah के उस दावे को दिखाना। अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब किया है तो ज्वाइन करें। बहुत कुछ यहाँ मैं वो बताता सुनाता दिखाता रहूँगा जो शायद आप किसी न्यूज़ चैनल पर नहीं देख और सुन सकते, ना कोई वहां उनसे सवाल पूछता है जो देश के सत्ता के शीर्ष पर बैठे हैं, चाहे Amit Shah हो या Modi हो। फिलहाल इस वीडियो को खत्म करते हैं। नमस्कार।